हरफ जर मिन और इला को देखते हैं। मिन का मतलब जैसे बताया था कि से, फ्रॉम। तो अगर कहा जाए कि, कि एक जगह से दूसरी जगह की तरफ़ तो अब ये जो हमने से लगाया और की लगाया तो इस चीज़ को एक्सप्लेन करना है कि मिन का मतलब होता है से और अगर कहा जाए कि लड़का घर से, ठीक है, लड़का घर से, अब ये घर से कहाँ जा रहा है, किस तरफ़ जा रहा है तो उसकी बात अगर हो और अगर इसकी डायरेक्शन है कि ये जा रहा है मस्जिद की तरफ़ तो ये जो की तरफ़ मैंने रेड में किया है, इसका मतलब कि ये हरफ जर है कि हरफ जर की का मायने दे रहा है। और वो हरफ जर क्या है? इला। इला का मतलब होता है की तरफ़, जिस जगह की तरफ़ जाया जाए, उसके लिए इला का प्रपोजिशन जो हरफ जर है वो इस्तेमाल होता है और जहाँ से जाया जाए, वहाँ पे हरफ जर मिन आता है उसके लिए कि कहाँ से कहाँ तक उसके लिए मिन इस्तेमाल होता है। तो ये दो हरफ जर इसमें कंप्लीट हुए। अब हम देखते हैं <clears throat> जो मिन है वो three hundred three hundred two three thousand two hundred twenty six times Quran पाक में इस्तेमाल हुआ है, तीन हज़ार दो सौ छब्बीस बार। और जो इला है <clears throat> वो seven hundred forty two times Quran पाक में इस्तेमाल हुआ है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि एक बॉक्स है और उसके अंदर एक जो है वो बॉल है। तो अब इसके लिए जब हमने कहा कि बॉक्स में बॉल बॉल मतलब गेंद तो इसके लिए हम मैं मैं मे का वर्ड यूज़ करेंगे, मे, बॉक्स में, इन, और अरबी में इसके लिए लफ्ज होगा फ़ी, ठीक है? किसी चीज़ में कोई चीज, कोई भी चीज़ हो तो जो में इस्तेमाल होता है इन, वहाँ पे अरबी ज़ुबान में फ़ी का लफ्ज इस्तेमाल होता है। अब हम देखते हैं कि एक मेज़ है, उसके ऊपर किताब है। अब इसके लिए क्या होगा कि अगर जुमला है कि किताब मेज़ पर है तो यहाँ पे जो पर रेड कलर में आया है ये हरफ जर है, प्रपोजिशन है। The book is on the table, इस पे मैं शुरू में दा लिखना भूल गई हूँ, दा होना चाहिए, the book is on the table, क्योंकि यहाँ पे जो ये मुब्तदा बनकर आएगा किताब तो अल किताबू होता है। अरबी में ये बन जाएगा अल किताबु अलल मकतबी, अल किताबु अलल मकतबी। तो ये यहाँ पे जो अला लगा है ये हरफ जर है, प्रपोजिशन है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये यहाँ पे देखें आपने मिन, इला, फ़ी और अला को सीखा कि किस तरीके से वो इस्तेमाल होते हैं। और इनके बाद जो ये जो हरफ जर होते हैं इनके बाद जो इसम आता है वो हालत जर में चला जाता है, मजरूर हो जाता है।